असलाम लेकॉम डेर इस्टूरेंट्स क्या हल है? आप सब कैसे हैं? मैं हूँ आपकी इसलामयाद्थी टीचर और जैसा कि आप जानते हैं कि आज मेरी आपके साथ इसलामयाद्थी क्लास है लेकिन आज मैं सबसे बहले आपको यह बताऊंगी कि जो हमारा course है वो complete हो चुका है और आज हम revision करेंगे ठीक है तो revision में आज हम सूरे लाहब जो के आपके पास है किताब सफा नमबर टैन पे ठीक है तो आज हमारा revision में सूरे लाहब का श्याने नजूल मैं आपको बताऊंगे सूरे लाहब सूरे लाहब मक्की सूरत है और मक्की सूरतें उन सूरतों को कहा जाता है जो नभी करीम सलिलाहु अलेहे वालही वसल्म के हिजरत से कबल मक्का में उनके मक्की जिन्दगी में जो सूरतें नाजल हुई थी उनको मक्की सूरतें कहा जाता है सूर लाहब मक्की सूरत है इसमें पांच आयात और एक रकू है और ये कुरान पाक में 111 नंबर सूरत है ठीक है? अब आ जाते हैं शान नजूल की तरफ शान नजूल किसे कहा जाता है? और शान नजूल होता क्या है? शान नजूल के मतलब है कि किसी भी सूरत के नाजल होने की वज़ा उसकी एहमियत उसका मक्सद ठीक है? तो सूर लाहब जो है वो लाहब नाम है और नाम किसका है? नबी करीम सलिल्लाहु अलेहिव आलेहिव सल्म के सग्य चचचा हकी की चचचा जिनका नाम था अबूलाहब तो ये सूरत भी अबूलाहब और उसकी बीवी के बारे में है जब हजूर सलिल्लाहु अलेहिव आलेहिव सल्म दावत हक लेकर उठे यनि के लोगों को अल्लाह तालाह के पर इमान लाने का जो पेगाम था जब आप सलिल्लाहु अलेहिव आलेहिव सल्म वो जो दावत थी उसके लिए जब वो निकले तो उनके ये चचचा अबूलाहब जो थे वो ना सिर्फ ये के इसलाम के सक्ष मुखालिफ थे बलके नभी करीम सल्म वो आलेहिव सल्म के भी जानी दुश्मन हो गए थे और वो अज़ूर सल्म की दुश्मनी में इस कदर हद से आगे बढ़ गए थे के वो इसलाम की रहा में हर जगह रुकावटे डालता फिरता था और यहां तक के आप सल्लाहु अलेहिव आलेहिव सल्म पर भी पत्थर फैंकता था और आप सल्लाहु अलेहिव आलेहिव आलेहिव सल्म के पाउं मुबारिक जखमी हो जाते थे अबुलाहव के पास बहुत माल था बहुत पैसा था और वो अपनी उस दूलत पे बहुत घरूर करता था बहुत फखर करता था और वो यह सोचता था कै मैं any फिद्या दे कर जो है तो अपने आप को अजाब इलाही से अपने आप को बचा लूँगा अपनी जान छुडा लूँगा हुआ यूँ के एक दिन حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم सफ़ा की पहाड़ी की उन्चाई पर गए और आपने तमाम कबीले के लोगों को आवाज दे जब सब लोग जमा हो गए तो रसूल صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ने उन लोगों को अल्ला की नाफर्मानी से डराया उनको आने वाले अजब के बारे में बताया और उन तमाम लोगों में अबुलाहब भी वहां मौजूद था इन बातों को सुनने के बाद अबुलाहब ने आप अबुलाहु अल्याहिए वाली वाली वसलम बर्बाद हो जाएं इसके बाद ये वो मौका था जिसके बाद इस सुरत का नज़ूल हुआ और इस सुरत में अबुलाहब की हलाकत और बर्बादी का तथक्रा है कुरान पाक में अल्ला ताला फर्माता है के अबुलाहब और उसकी बीवी बरबाद हो जाएंगे और वो दोनों जो हैं हमेशा एक बढ़कती हुई आग में जलते रहेंगे तो ये जो सुरत है इसका तब नजूल हुआ था जब अबूलाहब ने हज़ूर सलम की शान में बुरे अलफास कहे थे अबूलाहब जो है तो उसकी बीवी जिसका नाम उम्मे जमील था और वो भी ना सिर्फ ये के इसलाम की सख्ध दुश्मन थी बलके नभी करीम सललाहु आलिह आलिह वसल्म की रहा में भी पत्थर बिचाती थी यहां तक कि वो खारदार जाड़ियां जंगल से जाके अकठा करके उनका गठा बना कर लाती थी और नभी करीम सललाहु आलिह वालिह वसल्म के घर के बाहर बिचा देती थी और जब आप सललाहु आलिह वालिह वसल्म घर से निकलते थे तो कई बार आप सललाहु आलिह वालिह वालिह वसल्म के पाउ मुबारिक जो थे उन जाड़ियों से जखमी हो गए थे तो इस सुरत में अबुलाहब और उसकी बीवी दोनों की बर्बादी का तस्क्रा है अबुलाई टालाई फर्माता है कि वो और उसकी बीवी दोनों आग में डाले जाएंगे और वो इसी तरहां उसकी जो बीवी है इसी तरहां खारदार जानियां लाकर अपने शोहर पर अजाब इलाही की आग को तेज करती रहेगी और वो दोनों हमेशा इस आग में जलते रहेंगे और फिर हुआ यूँ कि उसकी वीवी की मोद भी इसी तरहां वाक्या हुई थी कि गठे की जो रसी थी उसके गले में आ पड़ी और उसका दम गुट गया और वो मर गई तो ये था सूरत का शान नजूल अब हम आते हैं सूरत की तरफ और पहले में इसकी अर्बी पढ़ूंगी और फिर इसकी बात हम हर आयत को उसके तरजमे के साथ पढ़ेंगे बिसमिल्लाहिरुख्मानिर्वहीम तबबत यदा अभी लाहब्यू वतब मा अगना अन्हो मालुहू वमा कसब सैसला नारन जाता लहब्व वम रातुहू हम्मालतलहतब फी जीदिहा हबलम मिम्मसद अब इस आसूरत को तरजमे के साथ पढ़ेंगे बिसमिल्लाहिरुख्मानिर्वहीम शुरु अल्लाह के नाम से जो बड़ा महर्मान और नहायत रहम फर्माने वाला है तबबत यदा अभी लाहब्यू वतब तबबत के माइनी तूट के यदा जिसके माइनी है दोनों हाथ अभी अर्बी में अभी फादर को कहते हैं वालिद को कहते हैं लाहब लाहब वतब वाओ के माइनी अर्बी में और तब तबाह हो गया तूट गए अभूलाहब के दोनों हाथ और वो तबाह हो गया मा अगना अन्हो मालुहू वमा कसब मा अगना ना तो उसका अन्हो मालुहू उसका माल ना तो उसका माल उसके काम आया वमा कसब और जो उसने कमाया और ना उसकी कमाई सयसला जल्दी पहुंचेगा नारन आग में जाता लहब वो अनकरी भड़कने वाली आग में जाएगा वम रातु हूँ और उसकी बीवी बी जाएगी हम मालतल हतब जो लकणिया ढोने वाली है यहीं के जो लकणिया उठाने वाली है इसका मतलब यह है क्योंकि उसकी बीवी जंगल में जाकर खारदार जाणियों का गठा बनाकर अपने सर पर रखकर लाया करती थी तो यहाँ पर इस तरजमे का मतलब मफ़ूम यही है और जो लकणिया ढोने वाली है फी जी देहा जी देहा उसकी गरदन फी के माईनी में हबलम मिम्मसद हबल के माईनी रसी मिम्मसद बल खाई हुई उसके गले में एक मजबूत रसी पड़ी होगी मूँज बल खाई की तो यह था आज का टॉपिक ठीक है शाने नजूल और इसके साथ साथ मैंने आपको सूरत बमायत तर्जमा पढ़कर बताया इन्शालला नेक्ट क्लास में फिर हम इसकी मज़ीद एकसरसाइज जो इसके अर्भी अलफाज उर्दमाईनी है आयात के तराजम है और के लिए अल्ला हाफिज